नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। बड़ी खबर आपको बता दें कि एनसीबी की तरफ से समीर वानखेड़े को क्लीन चिट दे दी गई है। जहां एक तरफ कई सारे न्यूज चैनल ये खबर चला रहे थे कि NCB zonal director Sameer Wankhede की मुश्किलें बढ़ सकती है इस केस में और हो सकता है कि उन्हें इस केस से हटा दिया जाए, लेकिन बड़ी खबर आपको बता दें कि एनसीबी के डीडीजी ज्ञानेश्वर सिंह ने ये क्लियर कर दिया है कि समीर वानखेड़े के खिलाफ कोई भी पुख्ता सबूत उन्हें नहीं मिले हैं, जो भी आरोप नवाब मलिक द्वारा उन पर लगाए गए थे, और वो अभी भी इस ड्रग केस का हिस्सा हैं और समीर वानखेड़े ही इस केस को लीड करेंगे, तो उन्हें केस से नहीं हटाया जा रहा है। एनसीबी की तरफ से बड़ी जो राहत यहां पर समीर वा-, समीर वानखेड़े को मिली है, तो बड़ी खबर ये हम आपको बता रहे हैं। देखिए, यहाँ पर बड़ा झटका शाहरुख खान को और नवाब मलिक को लगा है और उन लोगों को जो ये चाहते थे कि समीर वानखेड़े को इस केस से हटा दिया जाए, तो बड़ा झटका यहाँ पर इन लोगों को लगता हुआ नजर आ रहा है। समीर वानखेड़े ने शुरू से ही ये कहा है कि जितने भी आरोप उन पर लगाए जा रहे हैं वो बेबुनियाद है और मैं, अ, मुझ पर ये जो आरोप लगा रहे हैं लोग, पहले वो खुद जांच पड़ताल कर ले तब जाकर इ-, ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं वो आरोप मुझ पर लगाइए, क्योंकि मैं अपना काम कर रहा हूं और जो, अ, एनसीबी का काम है वो कर रहा हूं। जिस तरीके से ये जो ड्रग, अ, केस में ये जितने भी तमाम सेलिब्रिटीज के बच्चे पकड़े गए हैं, मेरी उनसे पर्सनल दुश्मनी नहीं है, हाँ, लेकिन अगर देश के विरोध में कुछ काम हो रहा है तो उसके लिए मैं काम करूंगा, ऐसा हमेशा समीर वानखेड़े ने अपने इंटरव्यूज में कहा है। वहीं आपको बता दूं, जब श-, समीर वानखेड़े दिल्ली भी आए थे तब भी ये कहा गया था कि उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है, उनको, अ, समन जारी किया है, ऐसा कुछ भी नहीं था। इस पर भी, अ, जो एनसीबी के डीडीजी हैं ज्ञानेश्वर सिंह, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं था। तो यहाँ पर भी इन लोगों की जो उम्मीदें थी कि दिल्ली में एनसीबी ऑफिस में समीर वानखेड़े को समन भेजा है, पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है, और इन लोगों को लग रहा था कि अब समीर वानखेड़े को हटा दिया जाएगा या फिर उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाएगा, तो इनका जो एक एजेंडा चल रहा था उस पर पानी फेर, अ, फिर गया है। आपको बता दें, क्योंकि एनसीबी ने ये क्लियर कर दिया है कि समीर वानखेड़े ने जितने भी दस्तावेज एनसीबी, अ, को दिए हैं और जितनी भी बातचीत के दौरान ही, अ, ज्ञानेश्वर सिंह ने बताया कि कोई ऐसे पुख्ता सबूत, अ, समीर वानखेड़े के खिलाफ उन्हें नहीं मिले हैं जिससे कि जितने भी इल्जाम उन पर लगाए गए हैं वो साबित हो सके। तो नवाब मलिक पूरी कोशिश अपनी कर रहे हैं यहाँ पर कि समीर वानखेड़े को केस से हटा दिया जाए, क्योंकि उनकी तरफ से जो बड़े नाम जिनको वो बचाना चाह रहे हैं, एक तो उनके दामाद का ही नाम है यहाँ पर, और फिर, अ, आर्यन खान जो कि शाहरुख खान के बेटे हैं, हो सकता है इसके बाद भी और तमाम नाम हो जिनको वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो उनकी जो उम्मीदें थी, अ, आरोप लगाने के बाद वो सोच रहे थे कि आरोप लगाएंगे समीर वानखेड़े पर, केस को भटकाने की कोशिश करेंगे और फिर एनसीबी अगर जांच करेगी समीर वानखेड़े पर तो उनको इस केस से हटा दिया जाएगा। और अगर समीर वानखेड़े इस केस से हट जाते हैं तो जाहिर सी बात है आर्यन खान को भी बेल मिल जाएगी और जितने भी बीस लोग ये पकड़े गए हैं सबको एक एक करके छुड़ा दिया जाएगा। और मेन चीज यहाँ पर यह है, नवाब मलिक के दामाद को भी रिलीफ मिल जाएगा, क्योंकि नवाब मलिक के दामाद के पास से दो किलोग्राम का गांजा मिला था, जिसको वो तंबाकू बता रहे थे। उसके बाद से ही छह से आठ महीने की जेल काट कर आए हैं, लेकिन अभी भी इंक्वायरी चल रही है उनके दामाद पर। तो अपने दामाद को बचाने का सीधा सीधा काम यहाँ पर वो कर रहे हैं, इसलिए चाहते हैं किसी भी तरीके से एनसीबी जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े को इस केस से हटा दिया जाए। साथ ही आपको बता दें कि एनसीबी डीडीजी ज्ञानेश्वर सिंह ने जो गवाह थे Prabhakar Sail और गोसावी, इन दोनों को जांच में शामिल होने के लिए अपील की है। बता दूं कि Prabhakar Sail जिसने अपना बयान पलट दिया था समीर वानखेड़े के खिलाफ, हो सकता है कि उसको किसी ने मैनिपुलेट किया हो। सीधा सीधा हाथ यहाँ पर उन लोगों का लग रहा है जो लोग चाहते हैं कि जांच ना हो ड्रग केस पर और समीर वानखेड़े इस केस से निकाल दिए जाए, तो उन्हीं लोगों का इसमें हाथ शामिल हो सकता है। तो यहाँ पर ज्ञानेश्वर सिंह ने सीधा अपील किया है इन गवाहों से कि आकर जांच में आप अपना हिस्सा दीजिए, जो भी आपकी तरफ से बयान आप देंगे उस पर हम जांच पड़ताल करेंगे और आपका बयान भी सुना जाएगा। देखिए मैं आपको बताती हूँ सीधा सीधा ज्ञानेश्वर सिंह ने क्या कहा। उन्होंने कहा, एनसीबी की पांच सदस्यीय टीम ने आज Prabhakar Sail के लगाए आरोपों को लेकर जांच की। हमने दक्षिण पश्चिम क्षेत्र कार्यालय से ड्रग मामले में गवाह केवी गोसावी और Prabhakar Sail को नोटिस भेजने को कहा, लेकिन उनसे संपर्क नहीं हो पाया। आ, मैं मीडिया के जरिए दोनों से अपील करना चाहता हूं कि जांच में शामिल हो और टीम को सबूत दे जो सीआरपीएफ मेस बांद्रा में ठहरी हुई है। तो उन्होंने यहां पर सीधा सीधा अपील की है इन दोनों गवाहों से कि आकर आप यहां पर जांच में शामिल हो और जो जांच चल रही है, जैसे कि समीर वानखेड़े भी पहुंचे थे एनसीबी दफ्तर, चार घंटे तक उनसे भी पूछताछ हुई है, उन्होंने भी दस्तावेज रखे हैं अपने और उसी पर बातचीत हुई है उनकी एनसीबी से और एनसीबी ने उस पर जांच की है। अब एनसीबी चाहती है कि जो दोनों गवाह है वो भी आकर शामिल हो ताकि उनके भी बयान दर्ज किए जाएं और उनकी तरफ से जो सबूत रखे जाएंगे उस पर भी जांच हो सके। अभी तक आ, समीर वानखेड़े बिल्कुल क्लियर यहां पर दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल क्लीन चिट एनसीबी की तरफ से उन्हें मिल गई है कि समीर वानखेड़े पर कोई भी पुख्ता सबूत नहीं है, इसलिए कोई कार्रवाई नहीं कर सकते हैं। और अभी भी जो ड्रग केस चल रहा है, जो कि ये पकड़े गए हैं स्टार किड्स, उस केस में समीर वानखेड़े ही मेन ऑफिसर रहेंगे। इससे पहले समीर वानखेड़े पर लगे आरोपी की जांच को लेकर एनसीबी के उप महानिदेशक ज्ञानेश्वर सिंह ने कहा था कि पहुंचते ही इस मामले की जांच शुरू कर दी गई है। उन्होंने कहा कि इस टीम का गठन गवाह Prabhakar Sail के द्वारा लगाए गए आरोपों की जांच के लिए किया गया है। जो भी Prabhakar Sail द्वारा उन पर आरोप लगाए गए थे, आपको पता होगा उन्होंने ऑनलाइन एक एफिडेविट जारी किया था जिसमें उन्होंने बताया था कि किस तरीके से समीर वानखेड़े पर आरोप लगाए गए थे सभी। तो उसी का जिक्र यहाँ पर डीडीजी ज्ञानेश्वर सिंह कर रहे हैं। Prabhakar Sail द्वारा जो भी आरोप समीर वानखेड़े पर लगाए गए थे उसी को देखते हुए ये जो जाँच एजेंसी बिठाई है एनसीबी की तरफ से, तो उसी के लिए ये जाँच हो रही है और उसकी आगे कार्रवाई भी होगी। ज्ञानेश्वर सिंह ने आगे कहा कि एनसीबी कार्यालय से एकत्र किए गए दस्तावेज और रिकॉर्ड के आधार पर गवाहों को बुलाया गया है और अब उनके बयान दर्ज किए जाएंगे। तो एक एक करके सबके बयान दर्ज किए जाएंगे।
NCB zonal director Sameer Wankhede का बयान दर्ज हो चुका है, दस्तावेज उनसे ले लिए गए हैं और अब जो गवाह बोल रहे थे जैसे Prabhakar Sail है और गोसावी है, अब इनके भी बयान दर्ज करेगी एनसीबी। वहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज्ञानेश्वर सिंह ने आगे जो संवाददाता थे उनके सवालों का जवाब देते हुए ये भी कहा कि वानखेड़े का बयान दर्ज कर लिया गया है, ये संवेदनशील जांच है और वास्तविक समय में जांच संबंधी जानकारी साझा करना संभव नहीं है, हम विस्तृत जानकारी साझा नहीं कर पाएंगे। Mumbai में एनसीबी कार्यालय से एनसीबी डीडीजी ज्ञानेश्वर सिंह ने आगे कहा, हम हलफनामे में लगाए गए आरोपों की जांच कर रहे हैं, इस कार्यालय से कुछ दस्तावेज लिए हैं और साक्ष्यों को बुलाया है। ये एक संवेदनशील मामला है, मीडिया से ज़्यादा चीज़ें साझा नहीं कर पाएंगे। तो जो भी ये मैटर है इस पर उन्होंने कहा कि ज़्यादा चीज़ें हम साझा नहीं कर सकते जब तक और भी पुख्ता चीज़ें हमें नहीं मिल जाए और जो बयान वो बोल रहे हैं दोनों गवाहों की तरफ से वो दर्ज नहीं हो जाते हैं। तो जितना समीर वानखेड़े के साथ बातचीत हुई, उनका बयान दर्ज हुआ, उतना उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो भी मीडिया कर्मी थे उनको बताया और ये बताया कि आगे जाँच चल रही है, जैसे जैसे गवाहों के बयान दर्ज होते जाएंगे वैसे वैसे चीज़ें निकल कर आएंगी और कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाएगा। जिस तरीके से दिल्ली आने पर समीर वानखेड़े को हर न्यूज़ चैनल पर यह दिखाया जा रहा था कि उन्हें एनसीबी की तरफ से समन भेजा गया और दिल्ली बुलाया गया है पूछताछ के लिए, तो उन पर भी ये करारा जवाब है क्योंकि एनसीबी के डीडीजी ने ये साफ कर दिया था कि उन्हें किसी पूछताछ के लिए नहीं बुलाया गया था, वो अपने किसी काम से आए थे। तो देखिए मीडिया में भी किस तरीके से गलत खबरों को चलाया जा रहा है समीर वानखेड़े के खिलाफ, जो ये मोर्चा खोला जा रहा है, चाहे वो नवाब मलिक हो या फिर ये जो गवाह को मैनिपुलेट करना हो या न्यूज़ चैनल्स पे समीर वानखेड़े के खिलाफ अलग ही एजेंडा चलाना हो, तो एक जांच एजेंसी जो अपना काम कर रही है और समीर वानखेड़े जैसे ऑफिसर अपना कर्तव्य निभा रहे हैं, ड्रग केस जिस तरीके से सामने आया है और एक एक करके नए नए पैडलर सामने आ रहे हैं, उसको साफ करने का काम कर रहे हैं, उन्हीं को यहाँ पर हटाने की मांग हो रही है, उनकी पर्सनल लाइफ को बीच में खींचा जा रहा है। तो नवाब मलिक की जो एक भद्दी राजनीति है वो यहाँ पर देखने को मिल सकती है। आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।